Good morning student, I am Sudhakar sir and today I teach to you class 7th mathematics. Student आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ exercise 9.2 का question number four, find the value of. क्या आपको निकालना, फाइंड द वैल्यू ऑफ। इसमें आपको क्वेश्चन में आप देखेंगे, क्वेश्चन में आपको क्या करने के लिए, division करने के लिए है, आपको fraction का division निकालना। जैसे माइनस फोर है, माइनस फोर डिवाइड बाई इसमें क्या लिखा है, टू अपान थ्री। जब इसका division आप करेंगे तो ये माइनस फोर और टू अपान थ्री का जो आप डिवाइड का साइन है, जब और ये जो सेकंड नंबर है इसका क्या हो जाएगा, रिसिप्रोकल, तो ये थ्री अपान टू हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, तो माइनस सिक्स आंसर आ जाएगा। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इसका सॉल्व करते हैं, find the value of four minus four divide by two upon three. क्या है, minus four divide by two upon three. इसको हम क्या कर सकते हैं, सॉल्व करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है इसका minus four divide by minus four divide by क्या था, two upon three, two upon three. ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट, माइनस है, फोर फोर है, फिर डिवाइड का साइन है, फिर टू अपान थ्री है, minus four divide by three. अब इसको हमें सॉल्व करना है, क्या करना है, सॉल्व करना है। तो इसमें लिखेंगे the idea of reciprocal is done of the fraction. इसमें हमको क्या करना है, दिए गए fraction का हम रिसिप्रोकल करते हैं, वो भी कौन सा, जो division के बाद दिया है। माइनस फोर लिखेंगे, डिवाइड का साइन लगाएंगे। अब यहाँ पे टू अपान थ्री है, देखेंगे टू अपान थ्री का जब हम रिसिप्रोकल करेंगे, पहले अभी तो टू अपान थ्री ही लिखेंगे, जब इसका रिसिप्रोकल होगा टू अपान थ्री का तो ये किस में बदल जाएगा, यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा और टू अपान थ्री का हो जाएगा थ्री अपान टू। अब आप देखेंगे टू से फोर कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो आपको क्या मिला, माइनस टू इंटू थ्री। क्या मिला, minus two into three, equal में आएगा टू थ्री जा सिक्स। क्या आएगा, टू थ्री जा सिक्स, और सिक्स आपका क्या है, आंसर। इस तरह हमारा division का पहला क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। फिर इसके बाद आप दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, division का दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में इसमें क्या दिया है, माइनस थ्री अपान फाइव। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, माइनस, दूसरा क्वेश्चन आप देखेंगे तो इसमें आपको दिया होगा माइनस थ्री अपान फाइव। क्या दिया है, Minus three upon five divide by two, minus three upon five divide by two. जब इसका सॉल्यूशन करेंगे तो माइनस थ्री अपान फाइव है। अब यहाँ पे टू है और टू का रिसिप्रोकल होगा तो वन अपान टू हो जाएगा और साइन यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अब माइनस थ्री का वन से मल्टीप्लाई और फाइव टू का टू से मल्टीप्लाई, तो इसमें आपको क्या मिलेगा, माइनस थ्री वन जा थ्री और फाइव टू जा टेन। ये आपका क्या हुआ आंसर, दूसरे नंबर का आंसर हो गया। फिर इसके बाद आप देखेंगे थर्ड क्वेश्चन तो आपके फ़र्स्ट नंबर के जैसे ही आप कर सकते हैं, सेकंड नंबर के जैसे ही। अब आपका इसका नंबर क्वेश्चन नंबर मैं फोर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर इसमें आपको दिया है minus one upon eight divide by three upon four. ये आपका क्वेश्चन है। आप यहाँ लिखेंगे minus one upon eight divide by three upon four question लिख दिया आपने। फिर इसके बाद क्या लिखेंगे, माइनस वन अपान एट। अब इसका साइन चेंज हो जाएगा स्टूडेंट, जैसे माइनस ये divide by three upon four है, जब इसके रिसिप साइन का चेंज करेंगे और रिसिप्रोकल करेंगे थ्री अपान फोर का तो फोर अपान थ्री हो जाएगा। अब ये कैंसिल हो, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो ये इक्वल में आपके यहाँ पे मिला minus one upon two into one upon three. अब माइनस वन का वन से multiply one into one, two into three, तो क्या मिला, तो ये वन वन जा वन माइनस वन आया और टू थ्री जा सिक्स, तो माइनस वन अपान क्या मिला, सिक्स मिला, तो माइनस वन अपान सिक्स ये आंसर हो गया। इसी तरह आप क्वेश्चन कर सकते हैं। चलिए एक मैं आपको लास्ट सेवन नंबर क्वेश्चन इसी का बता देता हूँ, इसके बाद ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इसका सेवन देखते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, लास्ट क्वेश्चन है। इसमें आपका थ्री अपान थर्टीन दिया है, डिवाइड का साइन लिखा लगा है, minus four upon minus four upon sixty five दिया है। अब यहाँ पे देखेंगे थ्री अपान थर्टीन, अब minus four upon sixty five, जब इसका हम रिसिप्रोकल करेंगे तो ये sixty five upon minus four हो जाएगा, ये आपको मालूम है। अब यहाँ पे देखेंगे थर्टीन से कट जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, तो सामने सामने मल्टीप्लाई करेंगे तो three into five upon one into minus four, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन और फोर वन जा फोर माइनस फोर, ये आपका आंसर हुआ। इस तरह आप क्या कर सकते हैं, सारे क्वेश्चन जो भी होंगे exercise 9.2 के आप सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने question number four find the value आपका, यानी first number, second number, फिर आपको fourth number and seven number, चार क्वेश्चन समझाए हैं, थ्री क्वेश्चन आप कर लीजिएगा। तो आज की क्लास मैथ की मेरी यही कंप्लीट होती है। आज आपका नाइन चैप्टर भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको चैप्टर टेन के क्वेश्चंस पढ़ाऊंगा, जो पार्टिकल पार्शियल ज्योमेट्री है। चैप्टर टेन में पार्शियल ज्योमेट्री है, पार्शियल ज्योमेट्री के क्वेश्चंस पढ़ाऊंगा। तो स्टूडेंट आप लोग राउंडर वगैरह जो है, राउंडर यानी पूरा ज्योमेट्री बॉक्स एक ले लीजिएगा, क्योंकि अब ज्योमेट्री के पूरे क्वेश्चन स्टार्ट होंगे।